इस समय हम भारत का पहला केबल आधारित Railway पुल दिखा रहे हैं। मेरे पीछे अंजी खड ब्रिज है और यह ब्रिज अपने आप में अनूठा है। छियानबे केबल पर आधारित यह पुल भारतीय Railway का नमूना है, नगीना है। और इस पुल की अगर हम बात करें तो यह पुल अपने आप में खास हो जाता है। यह सबसे चुनौतीपूर्ण पुल माना जा रहा था उधमपुर श्रीनगर बारामूला रेल लिंक के लिए। और यहाँ पर एक और चीज़ हम आपको बता दें, यह पुल हिमालय की पहाड़ियों में स्थित है, दुर्गम पहाड़ियाँ हैं। और यहाँ जो सबसे बड़ी बात कही जाती है कि वो है भूकंप के लिहाज से यह इलाका काफ़ी संवेदनशील है। तो इस जगह की विस्तृत जांच कराई गई, विशिष्ट जांच कराई गई। आईआईटी रुड़की और आईआईटी दिल्ली ने इसकी खास जांच की। यहाँ की मिट्टी देखी गई, साथ ही साथ यहाँ पर कितना बड़ा भूकंप आ सकता है उसको आंका गया और उसके बाद इसके डिज़ाइन को तैयार किया गया। और यहाँ एक और चीज़ मैं आपको बता दूं, जो नीचे नदी बहती हुई दिख रही है, अगर हम उसकी बात करें तो इसको अंजी नदी कहते हैं। अंजी नदी अपने आप में खास हो जाती है क्योंकि यह जो जगह है खास ज्योग्राफिकल जगह है, क्योंकि एक तरफ से हवाएं तेज़ी से अंदर आती हैं और ऊपर उठती चली जाती हैं और इस वजह से यहाँ पर जो मौसम के लिहाज से वेरिएशन बहुत ज़्यादा है। कभी घने बादल छा जाते हैं तो कभी यहाँ तेज़ हवाएं चलती हैं। तो इन सब चीज़ों को ध्यान में रखा गया है और उसके बाद इस पुल के लिए जो डिज़ाइन तैयार किया गया वो कहीं ना कहीं अपने आप में अनूठा डिज़ाइन है। और अंजी खड जो ब्रिज है, इसकी जो नींव है उसके ऊपर से अगर हम देखेंगे तो एक सौ तिरानवे मीटर ऊंचा एक पायलान बनाया गया है, जिससे होकर केबल जोड़े गए हैं। छियानबे केबल हैं जो पूरे के पूरे पुल के भार को संभालते हैं। और नदी तल से इस पायलन की ऊंचाई की अगर हम बात करेंगे तो 331 मीटर ऊंचाई है, यानी यह एक अनूठी हम कह सकते हैं छवि बनाता है। पुल की कुल लंबाई अगर हम देखें तो 725.5 मीटर है, जिसमें चार सौ तिहत्तर दशमलव दो पाँच मीटर की लंबाई वाला मुख्य पुल है। 120 मीटर लंबाई का सहायक पुल, कटरा छोर पर 38 मीटर का अप्रोच पुल, चौरानबे दशमलव दो पाँच मीटर लंबाई का केंद्रीय तटबंध शामिल है। यह सेंट्रल पायलान की धुरी पर संतुलित एक असिमेट्रिकल केबल आधारित पुल है। पुल के डेक की कुल चौड़ाई 15 मीटर है। अंजी खड पुल बयासी मीटर से लेकर दो सौ पचानवे मीटर तक की लंबाई वाले छियानबे केबल पर आधारित है। मुख्य पायलन के निर्माण में 20 मीटर हाइब्रिड वेल फाउंडेशन की परिधि के चारों ओर 40 मीटर गहराई के माइक्रोपाइल्स का उपयोग किया गया है। पुल में सिंगल ब्रॉडगेज लाइन डाली गई है। तीन दशमलव सात पाँच मीटर चौड़ी सर्विस रोड बनाई जा रही है। डेक के दोनों ओर 1.5 यानी डेढ़ मीटर की कुल चौड़ाई वाले फुटपाथ बनाए गए हैं। अंजी फुट को अंजी पुल को खास तरीके का डिज़ाइन दिया गया है। तेज हवाओं में भी इसका कुछ बिगड़ेगा नहीं। और जो इसकी डिज़ाइन विंड स्पीड है, अगर हम उसकी बात करें तो 213 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार पर, पर भी यह पुल मुफीद रहेगा, इसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। यानी हर तरीके की तकनीक का इस्तेमाल किया गया है। इस पुल से जल्द ही तेज रफ्तार ट्रेनों को गुजारा जाएगा। 100 के एम पी एच की रफ्तार के लिए यह पुल पूरी तरीके से तैयार है। 120 साल के लिए इस पुल को बनाया गया है। कैमरामैन शकील अहमद के साथ Siddharth, NewsStation, Anji Khad bridge.